हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारे चैनल KHANDWAL CLASSES में। जैसा कि आप थंबनेल में देख चुके हो, इस वीडियो में हम class seventh learnwell social science का चैप्टर नंबर जो फाइव है वो हम यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको इस चैप्टर का Explanation Video देखना है तो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक Playlist का लिंक दे रखा है, उसमें सारे चैप्टर्स के वीडियो आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे इस चैनल के माध्यम से मैंने आपको Explanation Video और क्वेश्चन आंसर्स वाली वीडियो भी, दोनों तरह की वीडियो प्रोवाइड की है, तो आप Playlist में देख सकते हो, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। चलो तो इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर स्टार्ट करते हैं। लेटेस्ट प्रैक्टिस का जो पहला क्वेश्चन है आपके, जो एम सी क्यूज टाइप के हैं, जिनमें पहला क्वेश्चन है the most remark, remarkable temple in Khajuraho constructed by the Chandel, Chandela dynasty is. ठीक है, तो कौन सा हाँ टेम्पल है, तो इसका राइट आंसर है कंदरिया महादेव टेम्पल। ठीक है, कंदेरा, कंदरिया महादेव टेम्पल जो कि, अ, खजुराहो में है, जो कि चंदेल डायनेस्टी के जो राजा थे उन्होंने ये कंस्ट्रक्ट करवाया था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है सेकंड, वो है Hauz e Sultani was constructed outside Delhi e Kunha by Sultan, यानी कि किस सुल्तान ने हौज ए सुल्तानी को कंस्ट्रक्ट किया था, तो इसका राइट आंसर है Iltutmish, option number A. Next question three है one of the special feature of Dravidian style of the temple in South India, यानी कि जो साउथ इंडिया पार्ट है इंडिया का, उसमें द्रविडियन स्टाइल के जो है टेम्पल्स थे, तो उनका इनमें से कौन सा फीचर्स है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है स-, शिखर। ठीक है, शिखर जो है द्रविडियन स्टाइल का जो है फीचर है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, he plundered the famous Somnath temple of Saurashtra, यानी कि इनमें से किसने जो है सोमनाथ टेम्पल को प्लंड, प्लंडर्ड किया था, यानी कि एक तरह से लूटा था, तो उसका राइट आंसर है मोहम्मद गजनी। ठीक है, मोहम्मद गजनी जो कि गौर के शासक थे, गौर एक कंट्री है तो वहाँ के शासक थे, उन्होंने, अ, सोमनाथ टेम्पल जो कि गुजरात में है उसको एक तरह से बहुत, अ, ज़्यादा लूटा था, क्योंकि उसमें काफ़ी, अ, सोने चांदी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, among among the seven historical cities of Delhi this is the only city built by Mughal emperor. यानी कि सेवन जो हिस्ट्रिकल सिटी है दिल्ली में, उनमें से कौन सी जो सिटी है मुगल एम्परर के द्वारा बिल्ड की गई है? तो उसका राइट आंसर है जहाँ शाहजहानाबाद, ठीक है, जो कि शाहजहां ने बिल्डअप की थी। आगे हम देख रहे हैं फिल इन द ब्लैंक्स, जिनमें पहला क्वेश्चन है हमारा the Qutub ul Islam mosque is located in, ठीक है, तो कुतुब उल इस्लाम मॉस्क्यू जो कि दिल्ली में है और ये सल्त, सल्तनत टाइम के मॉस्क्यू है। सेकंड क्वेश्चन है temple in Ellora is an example of rock cut temple, यानी कि एलोरा में जो टेम्पल है, ठीक है, वो एक रॉक कट टेम्पल का एग्जाम्पल है, तो वो कौन सा टेम्पल है? तो इसका राइट आंसर है कैलाशनाथ टेम्पल। आगे है बाज बिल्ट राणा कुंभा, ठीक है, राणा कुंभा के द्वारा विक्ट्री टावर को बिल्ड किया गया था। नेक्स्ट है कुतुबुद्दीन ऐबक बिल्ट, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक ने अजमेर में अढ़ाई दिन का झोंपड़ा बिल्ड किया था, ठीक है, अढ़ाई दिन का झोंपड़ा, इसमें आंसर ये है अढ़ाई दिन का झोंपड़ा। आगे है वेरी शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन आंसर्स आपके, जिनमें पहला क्वेश्चन है why did Mahmud why did Mahmud Ghazni attacked attack temple of Somnath, यानी कि महमूद गजनी ने सोमनाथ के टेम्पल पर अटैक क्यों किया था? तो इसका आंसर मैंने आपको बताया था ऊपर, ठीक है। वैसे इसका आंसर यह है बिकॉज ही हैड हियर्ड, यानी महमूद गजनी ने सुना था कि many accounts of the great wealth stored in the temples, यानी कि इंडिया में जो मतलब काफ़ी मंदिर है जिन्हों बहुत ज़्यादा वेल्थ है, मतलब वहाँ पर, ठीक है, सोने चांदी जेवरात ज़्यादा एक तरह से मात्रा में है। सो उसने सोमनाथ टेम्पल पर अटैक किया था और उसको प्लंडर्ड किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन टू है who built the Raja Rajeshwar temple, ठीक है, तो राजा राजेश्वर टेम्पल था वो राजा राज फर्स्ट नाम के किंग थे, उन्होंने बिल्ड किया था। क्वेश्चन नंबर आपका नेक्स्ट है third, name the two most famous temple built in Nagar style. Nagar style में बने हुए दो टेम्पल आपको यहाँ पर नाम लिखने हैं। तो इसमें है, मैंने लिख चुका हूँ यहाँ पे, पहला टेम्पल आपका सन टेम्पल जो कि कोणार्क में है और नेक्स्ट है आपका लिंगराज टेम्पल जो कि भुवनेश्वर में है, ठीक है। इसमें कंदरिया महादेव का मंदिर भी यानी कि वो भी आ सकता है, बट हमें दो ही बताने थे तो मैंने दो लिख दिए। अगला क्वेश्चन आपका फोर है, name the two famous mosque built by the Qutubuddin Aibak, यानी कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा बनाई गई दो मस्जिदों के नाम। तो इसमें मैंने आपको लिखा है कुतुब कुतुब उल इस्लाम मॉस्क्यू एंड सेकंड है अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो कि अजमेर में है। तो ये दोनों मॉस्क्यू है, ये कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाई थी। आगे हम देख रहे हैं शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन आंसर, जिनमें पहला क्वेश्चन है mention two main features of the temple of North India, यानी कि नॉर्थ इंडिया में जो टेम्पल्स बनाए जाते थे उनके दो मेन फीचर यहाँ पर आपको बताने हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आप जो आपका आंसर है तो वो यहाँ से है द शिखर, ठीक है, द शिखर यहाँ से आपको राइट करना है। ये क्वेश्चन फर्स्ट का आंसर है। द शिखर और the elongated top was always covered with the amalika, यानी कि दो फीचर हुआ करते थे, ठीक है, एक तो थे शिखर और दूसरा था अमालिका, ठीक है। ये दोनों ही फीचर्स जो थे एक तरह से नागर जो स्टाइल है जो नॉर्थ इंडिया में है उसमें देखा जाता था, ठीक है। अमालिका एक big crown structure and then the top there was the kalash, यानी कि जो है सबसे टॉप में कलश होता था। तो आपको इसका जो आंसर है वो यहाँ से लेके और यहाँ तक राइट करना है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है आपका शॉर्ट का, what is the Dravidian style of temple architecture. Dravidian style का जो टेम्प मतलब आर्किटेक्चर है वहाँ उस स्टाइल के जो टेम्प टेम्पल्स हैं, ठीक है, उनके बारे में बताना है। तो ये आपको साउथ पार्ट में देखने को मिलता है। तो इसका आंसर हम लिखेंगे यहाँ पे, one of the distinctive features of the temples in South India were the shikhar of a pyramidal shape, यानी कि इसमें जो शिखर होता था वो एक पिरामिडिकल शेप का होता था, ठीक है। जबकि आपका नॉर्थ इंडिया में भी शिखर होता था, नॉर्थ इंडिया के टेम्पल में भी, बट वो एलोंगेटेड होता था, ठीक है, उसको हमें नहीं देखना। और shape of tower with several storage stores in descending order, यानी कि इसमें जो शिखर्स थे वो काफ़ी स्टोर्स में होते थे और डिसेंडिंग ऑर्डर में होते थे, ठीक है। और the shikhar was the usually built over the garbhagriha, और इस द्रविड़ स्टाइल में जो शिखर बनाए जाते थे वो गर्भगृह के जस्ट ऊपर ही बनाए जाते थे, जो कि स्क्वायर बेस में होते थे, यानी कि स्क्वायर शेप में होते थे। तो इसमें जो आपको आंसर लिखना है यहाँ से लेके आपको यहाँ तक इसका आंसर राइट करना है। आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है describe two features of the Islamic Islamic architecture, यानी कि जो इस्लामिक आर्किटेक्चर था, यानी कि हम बोल सकते हैं सल्तनत टाइम का या फिर मुगल्स का, उसके बारे में यहाँ पर बताना है। तो देखो इस, इस्लामिक आर्किटेक्चर्स के जो फीचर्स थे उनमें है एक तो आर्क, एक है डोम, मीनार्क, ठीक है, मीनारेट्स जो कि मीनारें होती थी उनको मीनारेट्स कहते थे। Were the most notable features of this style, ठीक है, मतलब ये तीनों ही एक तरह से इस स्टाइल की यानी कि इस्लामिक स्टाइल की फीचर्स हुआ करती थी, ठीक है। Spacious gardens were set on the premise of the buildings, यानी कि बिल्डिंग्स के ऊपर, ठीक है, गार्डन का सेटअप किया जाता था, ठीक है। तो इसका आंसर आप देख सकते हो, यहाँ से लेके आपको यहाँ तक राइट करना है। चलो नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन फोर। क्वेश्चन जो फोर है उसमें हम देख रहे हैं what are the distinctive features of Mughal architecture. Mughal architectures के फीचर्स यहाँ पर राइट करने हैं, ठीक है। तो इसका मैंने आंसर लिखा है some of the main features of Mughal architectures are mentioned below. पहला है देखो मुगल्स जो आर्किटेक्चर हुआ करता था उसके मेन फीचर्स में पहला पॉइंट जो आता है वो है लार्ज हॉल्स, यानी कि मुगल्स के जो मॉन्यूमेंट्स थे या बिल्डिंग्स थे उनमें लार्ज हॉल्स हॉल्स हुआ करते थे। सेकंड है वेरी लार्ज वैल्यू वैल्यूटेड गेटवेज, और बहुत ही लार्ज यानी कि बड़े जो है उनके गेटवेज हुआ करते थे, यानी कि जाने के लिए जो रास्ते हुआ करते थे। नेक्स्ट है डेलिकेट जो है ऑर्नामेंटेशन, यानी कि जो उनकी सजावट होती थी वो बहुत ही कलात्मक और बहुत ही सुंदर हुआ करती थी। नेट नेक्स्ट है बल्बस डॉम्स, यानी कि आ, जो मुगल्स आर्किटेक्चर में जो डॉम्स हुआ करते थे, ठीक है, उनका जो स्ट्रक्चर था कुछ ऐसे टाइप का था, ठीक है, बल्ब जैसे टाइप का हुआ करता था, जैसा कि ताजमहल में भी देख सकते हो आप, ठीक है, लाल किला में भी देख सकते हो, और हुमायूं जो प्लेस है या हुमायूं तो उसमें भी हम देख सकते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट है cylinder cylinders minarets with cupolas at four corner, यानी कि इनके चारों कॉर्नर पे सिलेंडर टाइप के जो है मीनारेट्स हुआ करते थे, जैसे जैसे कि आप ताजमहल में देख सकते हो, ठीक है, बीच में ऐसा पार्ट है और इन चारों कॉर्नर पे ऐसे, ठीक है, चारों कॉर्नर पे ऐसे बड़े बड़े क्या है मीनारें हैं, तो वो हैं। तो ये कुछ आंसर मतलब हो गया इसका आंसर। अब हम देखते हैं question number five. Question number five है what is the what is the Pietra it which monuments is found. तो इसका हम आंसर देख लेते हैं। Pietra dura the early technique of the architecture, यानी कि आर्किटेक्चर की एक टेक्निक होती थी, can be found the Taj Mahal, जो कि ताजमहल में फाउंड होती थी। Pietra dura also called a Parchin Kari, यानी कि इसको परचिनकारी कहते थे। In terms of for an technique of use cut and the fitted highly polished colour stone, यानी कि इस जो कारीगरी थी इसमें एक तरह से जो कलर्ड स्टोन हुआ करते थे, ठीक है, उनको उनको आ, फिट किया जाता था मार्बल्स में, ठीक है, जैसा कि हम ताजमहल में देख सकते हैं इसके पितरदुरा को। नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है वो सिक्स है, name the main buildings constructed during Jahangir reign. ठीक है, तो जहांगीर के टाइम की जो जो बिल्डिंग्स थी कौन कौन सी कंस्ट्रक्ट की गई थी। तो देखो जहांगीर बुल्ट टॉम टॉम्ब और ऑफ अकबर, अकबर का जो किला है, अकबर का जो टॉम्ब है वो जहांगीर ने बनवाया था, जो कि सिकंदरा सिकंदरा में है, सिकंदरा जो कि आगरा के पास है। It is very big structure raised on a podium. There are there are kiosks on each side of the top and but the usual centre domes is missing. यानी कि इसमें जो बीच में है जो सेंट्रल डोम मिसिंग है, बट इसके जो दोनों तरफ है वो उन वहाँ पर राइज पोडियम है, यानी कि खड़ी मीनारेट्स हैं। Jahangir also laid out several gardens. Jahangir ने और भी काफ़ी गार्डन्स बनवाए थे। ठीक है, जैसे शालीमार का गार्डन है जो कि कश्मीर में है, एंड नितास बाग है ये भी कश्मीर में है, which bear testimony of the his passion of gardens. यानी कि जहांगीर थे उनको गार्डन बनवाने का पैशन था, शौक था, तो ये कुछ उसके सिंबल्स हैं। यह आपके शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन आंसर्स यहाँ पर ख़त्म होते हैं। अब हम देखते हैं लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन आंसर, जिनमें पहला क्वेश्चन है during Shahjahan reign the Mughals architecture reached in peak comment. ठीक है, शाहजहाँ के टाइम पे जो मुगल आर्किटेक्चर था वो एक तरह से पीक पॉइंट पे था, इसका बारे में हमें बताना है। तो देखो शाहजहाँ थे, ठीक है, वो आर्किटेक्चर लवर थे। ठीक है, मुगल से जो पीरियड है उसका एक तरह से गोल्डन एज उस टाइम को हम कह सकते हैं। तो देखो the Mughals architecture reached in the zenith of glory during the reign of Shahjahan, यानी जो शाहजहाँ का काल था, शाहजहाँ का टाइम था रूलिंग का, उस टाइम पे जो आर्किटेक्चर है, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा करवाया गया था। और he was even called engineer king, यानी शाहजहाँ को इंजीनियरिंग किंग कहा जाता था। His favourite buildings material was marble. Shahjahan के लिए जो फेवरेट बिल्डिंग मटेरियल्स हुआ करता था वो मार्बल हुआ करता था, क्योंकि ये अपने मॉन्यूमेंट्स में या बिल्डिंग्स में या फिर हर जगह मार्बल का यूज किया करते थे। In in contrast to Akbar and Jahangir massive structure his buildings are slender, यानी कि जहांगीर के और अकबर के वे में देखे, कॉन्टेक्स्ट में देखे तो इसकी जो बिल्डिंग्स थी वो सिलेंडर टाइप की थी एंड डेलिकेट थी, बहुत ही कलात्मक थी एंड अच्छी थी, रिचली ऑर्नामेंटेड और अच्छे से सजाई गई थी, मतलब उनकी सजावट बहुत ही रिच क्वालिटी की थी। Persian influence was more prominent in his building, यानी कि इनकी बिल्डिंग्स में पर्शियन एक तरह से पर्शियन जो कला है उसको देखा जा सकता है। A special feature was an inlay work known as, ठीक है, पित्रदुरा, जो कि अभी मैंने बताया है, ठीक है, उसमें जो प्रीशियस स्टोन्स होते थे, जिन्हें लापिस और ला, लाजुली भी हम कह सकते हैं। लापिस है, लाजुली है, टोपाज है, ठीक है, ये कुछ प्रीशियस स्टोन हुआ करते थे। इनको एम्बेडेड किया जाता था मार्बल्स के ऊपर, ठीक है, मार्बल्स के ऊपर इनको चिपकाया जाता था, मतलब मार्बल्स पे ऊपर चिपका के या फिर बॉल्स वगैरह होती थी उनको डेकोरेट किया जाता था, ठीक है। आगे जो हम है इसका सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, व्हाट आर द देखो what are the contribution of the regional kingdom in the medieval period of architecture, यानी कि जो रीजनल किंगडम्स थी मेडिवल पीरियड में, तो उनका एक तरह से आर्किटेक्चर में क्या कंट्रीब्यूट था। देखो इसका आंसर हम देखते हैं। देखो in between the period of the Delhi Sultanate Sultanate and the Mughal rulers, इनके जो बीच का जो पीरियड होता था, ठीक है, पीरियड हुआ था, the regional kingdoms of Rajput and Deccan regions were influence, ठीक है। तो उस टाइम पे राजपूत और डेक्कन रीजन है वो एक तरह से रूलिंग में आए थे और उन्होंने इंडो इस्लामिक स्टाइल आर्किटेक्चर को फॉलो किया था। द देखो आगे, a distinctive features of the Rajput forts was the, एक तो फैंसीफुल यूज ऑफ कलर्स, यानी कि उन्होंने कलर्स का बहुत ज़्यादा यूज किया था, and semi precious stone like जैसे लापिस लाजुली, इनको भी इन्होंने यूज किया था, ठीक है, to embellish their fortress palace, यानी कि उन्होंने जो अपने किले थे उनको एक तरह से ऑन ऑन उनको सजाने के लिए इनका यूज किया था। The famous ones the Mehrangarh fort of near Jodhpur, यानी जोधपुर का जो मेहरानगढ़ फोर्ट है उसमें ये सब चीज़ें देखा जा सकती है। Found by the Rao Jodha, Rao Jodha ने इसको फाउंड किया था 1459 में, and Vijay Stambh of the tower of victory भी उन्होंने यहाँ पर मतलब चित्तौड़ में जो कि बनवाया गया था राणा कुंभा के द्वारा, ठीक है। तो ये इसके आंसर्स हैं क्वेश्चन नंबर टू के। आगे हम देखते हैं question number three. Question number three है the temples of Nagara style were different from Dravidian style, why, explain करो, ठीक है। नागर स्टाइल के जो एक तरह से वो टेम्पल्स थे वो द्रविड़न स्टाइल से किस प्रकार अलग थे, ठीक है। तो इसका जो आंसर है ना, मैंने यहाँ पर वैसे लिख दिया है, ठीक है। तो ये जो आंसर है आपका वो आपके शॉर्ट का क्वेश्चन वन और क्वेश्चन टू है, ठीक है। ये ऊपर वाला पार्ट है, ये आपका शॉर्ट का क्वेश्चन वन है और ये शॉर्ट आंसर का क्वेश्चन नंबर टू है। तो इन दोनों को मिक्स करके इसका हम आंसर देख सकते हैं, ठीक है। तो ये मैं आपको पहले ही समझा चुका हूँ, ठीक है। ये देखो ये रहा, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चन आपके शॉर्ट के हैं, तो यही आंसर वहाँ पे मैंने इसको कॉपी किया है क्योंकि ये सेम क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप इसी को नोट कर सकते हो।
ये शॉर्ट का है आपका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, 4, name the famous monuments built in the Sultanate period, ठीक है। जो फेमस मॉन्यूमेंट्स थे सल्तनत पीरियड के उनके नेम बताने हैं एंड उनको डिस्क्राइब करना है उनके आर्किटेक्चर को। तो इसका आंसर मैंने आपको ये यहाँ पर दे रखा है। देखो, some buildings like Qutub ul Islam mosque जो कि कुतुबुद्दीन ऐबक के टाइम की थी। नेक्स्ट है, this mosque was the first to be built by the any sultan, it was built in 1192। Qutubuddin Aibak also built अढ़ाई दिन का झोपड़ा, और अढ़ाई दिन का झोपड़ा ये दोनों ही चीज़ें कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाई थी। ये अढ़ाई दिन का झोपड़ा अजमेर में बनवाया था, which was the first built in the two and half and days, यानी कि इसको ढाई दिन का झोपड़ा कहा जाता है क्योंकि ये ढाई दिन में बनाता है। ढाई का मतलब होता है टू एंड हाफ डेज, ठीक है। ऐसी मान्यता थी, ऐसा कहा जाता था, ठीक है। अब ये सच है या झूठ है ये पता नहीं है। और नेक्स्ट है Alai Darwaza in Qutub complex. Qutub complex was built by the Qutubuddin Khilji. It contains arch and domes and he also start the Alai Minar but, but failed to be complete, यानी कि उन्होंने अलाई मीनार को भी स्टार्ट किया था बट उसको वो कंप्लीट नहीं करा सके थे। तो ये कुछ बिल्डिंग्स थी। The ruler of the Tughlaq dynasty built the Tughlaqabad fort, यानी कि तुगलक डायनेस्टी के जो रूलर थे उन्होंने तुगलकाबाद फोर्ट को एक तरह से कंस्ट्रक्ट करवाया था। The tomb, the tombs of Ghiyasuddin Tughlaq and Muhammad bin Tughlaq, Firoz Shah Kotla palace and mosque, ये सभी चीज़ें उसी टाइम की बनवाई गई थी। आगे है Lodi builds tombs. Lodi, the Lodis जो थे, यानी कि जो लोधी डायनेस्टी के जो रूलर्स थे उन्होंने टॉम्स और बनवाए। High platform inside a garden, the Lodi garden in Delhi is a fine example of this style, यानी कि लोधियों ने भी काफ़ी ज़्यादा आर्किटेक्चर को, हाँ, आर्किटेक्चर्स मॉन्यूमेंट्स बनवाए थे। आगे हम देख रहे हैं question number 5, describe the architectures, architectural component during this medieval period, यानी कि मेडिवल पीरियड के दौरान जो आर्किटेक्ट, आर्किटेक्चरल कंपोनेंट्स थे उनको हमें डिस्क्राइब करना है। तो इसका आंसर आपको यहाँ पे यहाँ से लिखना है, लॉन्ग का फाइव, फाइव आंसर है। Architectural components during this medieval period were, तो पहला पॉइंट है आपका एक तो ट्रिवेट, जिन्हें हम कॉर्बिलेट भी आ, को कॉरवेल्ड भी कहते थे। This style was common in the temples and mosque, tombs and buildings like baodis वगैरह, इनमें ये कॉमन थी, ठीक है। कोरेब्ड और ट्रिवेटेड एक ही नेम है ये, ठीक है, दोनों सिनोनिम्स है। और नेक्स्ट है true arch, it is pointed arch, मतलब ट्रू आर्क होता था वो पॉइंटेड आर्क होता था। थर्ड पॉइंट है इसमें डोम, ठीक है, डोम जो होता था वो इनक्लोज्ड होता था बाई सेमी सर्कल, मतलब ऐसे जो मैं बता चुका हूँ। फोर्थ पॉइंट है limestone cement, it is used as binding materials, यानी कि जो मटेरियल्स होते थे जो कि बिल्डिंग्स में यूज होते थे उनको विंड करने के लिए इसका यूज किया जाता था। जैसे आज हम सीमेंट का यूज करते हैं ना, जब हम मकान बनाते हैं तो पत्थरों की, पत्थरों को कंस्ट्रक्ट किया जाता है, सेटअप किया जाता है, तो हम सीमेंट का यूज करते हैं उनको सेटअप करने के लिए। तो उस टाइम पे चूना पत्थर यानी कि लाइमस्टोन का यूज किया जाता था। तो ये कुछ चार मटेरियल्स हैं, इनको आप लिख लीजिए, point number one two three and four, ठीक है। और ये चैप्टर्स है, इसके सारे क्वेश्चन आंसर्स आपके कंप्लीट होते हैं। आई होप कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और बाकी के चैप्टर्स के वीडियोज आपको देखने हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक आपका social science Learnwell social science Learnwell का मैंने आपको एक Playlist बना रखा है। उस Playlist में आप सारे वीडियो एक साथ वॉच कर सकते हो। सो थैंक यू। इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए। बाय।